फ्लीफाय में टू फिंगर से फास स्विचिंग कैसे करें? हर कोई चाहता है भाई, बिना क्राप जैसे तीन और चार उंगलियों का यूज किये फास स्विचिंग करना गजब बेज जती है तो तुम लोग को सबसे पहले बता दू कि फ्लीफाय की स्विचिंग मेकानिजम में पहले तीन ग्लिच थे अच्छा? हाँ सही बता रहा हूँ और जिसमें से गरेना ने एक ग्लिच पिक्स कर दिया है अब तुम सोच रहोगे या ट्रिक बताने से पहले ये क्यूं बता रहे हैं आई भी भाई तो देखो ट्रिक को समझने के लिए न ये जान लोगे तो बहुत ज़ाधा बेटर रहेगा तो स्नाइपर का सबसे पहला स्विचिंग ऐच था कि जब हम से फायर करते थे और जैसे ही second sniper पे switch करते थे second sniper भी fire करने के लिए ready position में रहती थी देखो simple सा funda है कि जब कोई sniper rifle fire करती है तो उसको fire की बाद थोड़ा सा time चाहिए होता है next fire करने के लिए तो पहले switching करने की वज़े से वो process gap खतम हो जाता था जिससे machine gun जैसी sniper चलती थी तू समझा नए तू समझा नहीं वो glitch तो गरेना ने हटा दिया लेकिन अभी भी दो glitch sniper में बचे हुए है वो मैं next video में अच्छे से explain करूँगा sniper में पास switching करने के लिए हम लोग को सबसे पहले switch time कम करना पड़ेगा अब ध्यान से देखो यहाँ पे मैं two finger पे normal switching कर रहा हूँ fire करने और switch करने के बीच में थोड़ा सा extra time लग रहा है अब हमें इस extra time को कम करना है वो कैसे करेंगे अब three finger से यह करना तो बहुत आसान है तुम देख सकते हो कि fire और switch के बीच में time कितना कम हो गया है अगर मैं three finger use कर रहा हूँ लेकिन अपने को करनी है two finger से switching उसके लिए हमको सबसे पहले setting open करना पड़ेगा और इसमें switch button को on करना पड़ेगा फिर इसके बाद बाद आती है कि इस switch button को रखना कहां पे है तो तुमको इसको रखना है अपने joystick के right side में और अब तुमको ये fire button दिख रहा होगा इसको प्रेस करने के बाद तुमको इस switch button को तो तुमको डायरेक्ली इसको इस तरह से प्रेस नहीं करना है और साथी साथ तुम्हारा movement भी हो जाएगा अब इसमें तीन steps है easy से तुमको सबसे पहले sniper एक बाद normal तरीके से switch करने तभी तुम्हारा switch button काम करेगा कुछ इस तरीके से step 2 में तुमको fire button प्रेस करना है step 3 में तुमको इसी तरीके से slightly drag करना है towards joystick और अब तुम्हें इस trick से cover में रहके भी बड़ी आसानी से non-stop fire कर सकते हो और तुम्हें कोई जल्डी hit नहीं कर पाएगा अब इस switching के साथ अगर तुम crouch button भी use करोगे तो तुमको एक अच्छा reflex मिलेगा जिस trick की वज़ा से जल्डी तुम्हारे head पे कोई aim नहीं ले पाएगा लेकिन, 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 AWM, MA2B और M24 सबका अलग rate of fire है और जिसका rate of fire जितना कम तुमको उसको fast switch करने में उतना ही ज्यादा problem होगा जैसे तुम AWM को बड़े आसानी से switch कर लेती होगे लेकिन, जब MA2B की बात आती होगी, तो बड़ी problem आती होगी क्योंकि MA2B, AWM जितना fast switch हो ही नहीं सकती क्योंकि उसका rate of fire उतना ज्यादा नहीं है बात तो सही है तो अब free fire में sniper का rate of fire को increase करने के लिए भी कुछ trick है जिससे तुमारी switching speed बर जाएगी सबसे पहली चीज आती है sniper stop अब ये अभी नया नया update के बात तुमको देखने को मिला होगा जिसकी वज़े से तुमारी rate of fire है sniper rifle की वो increase हो जाएगी मतलब तुमारी switching speed भी अच्छी खासी बढ़ जाएगी दूसरी चीज आती है gun skin अब tournament केलते हो तो फिर इसका कोई role नहीं है लेकिन अगर तुम rank push करते हो तो तुम gun skin अगर rate of fire वाली लेते हो especially अगर double rate of fire वाली लेते हो तो भी तुमारी AWM की या फिर MA2B की जो switching speed है वो भी increase हो जाएगी मतलब तुमको ये तीन tricks बालो कर दिया है अगर तुमको sniper stop मिल गया और उसके बाद अगर तुम दें rate of fire वाली gun skin लगा ली तो भाई फुल तबाही मचाएगी तो तुम लोग भी training ground में जाके तबाही मचाना शुरू कर देना लेकिन रुको रुको तुमको क्या-क्या problem शुरू में आईगी अगर तुम ये सब tricks यूज करते हो तो कई बाद तुम्हारा fire button दबने के बाद switch भी होगा लेकिन fire नहीं होगा या फिर switching के बीच में अटक जाओगो लेकिन practice के साथ वो सब चीज़ेशी हो जाएगी और अगर तिम लोग को smart wall throw का perfect tutorial चाहिए तो इस वीडियो पे 10k like aim करा दो जलबी से वो जानने की बाद तुमानी wall speed भी बहुत जाद अच्छी हो जाएगी और उसमें बहुत सारी चीज़े एकदम detail में बताऊंगा तो मतलब अब चैनल पे बहुत मस्त मस्त वीडियो आने वाली हैं तो चैनल को subscribe जरूर से कर लेना सेकेंड चैनल subscribe कर लो family वहाँ पे e-sports related वीडियो आने वाली हैं अभी मैं बहुत सारी अलग अलग तरीके की e-sports की वीडियो डालूंगा वहाँ पे और वहाँ पे regular live stream भी होता है जहां पे हम लोग guilt test लेते हैं तो जल्दी से जाके उस चैनल को subscribe कर लेना description में link है और उसका bell notification भी on जरूर कर लेना मैं मिलता हूं next वीडियो में till then goodbye take your family fast glue wall की trick बहुत जल्दी post करने वाला हूँ